नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है संदीक और ये है जियोनी मैक्स प्रो और वीडियो शुरू करने से पहले दो बाते मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूँ पहला तो स्मार्टफोन का giveaway में कर रहा हूँ और participate करने के लिए आपको चैनल को subscribe, वीडियो को like, share करने की कोई जरूरत नहीं है आपको सिर्फ मुझे Instagram पे follow करना है और वो भी इसलिए क्योंकि वहाँ पर मैं इसका live result निकालूँगा तो आपको मालूम पढ़ जाए जब मैं इसका result निकालूँगा उसके बाद आप मुझे unfollow भी कर सकते हो यार ऐसी कोई बात नहीं है और दूसरी बात यह है कि जो mobile है मुझे brand ने बिजाए तो ऐसे में review बनाते वक्त मैं सिर्फ एक ही चीज़ का ध्यान रखूँगा मैं इसके कोई तारीफ नहीं करने वाला हूँ जो facts हैं वो आप लोग के साथ share करूँगा उसके बाद आप मुझे नीचे comment box में बताएगा कि क्या यह smartphone value for money है या नहीं box को open करते ही आपको कुछ user manuals और warranty card देखने को मिल जाते हैं इसके साथ ही आपको एक sim ejector tool भी देखने को मिल जाएगा साथ ही आपको एक 10 watt का छोटा सा charger भी देखने को मिल जाता है और साथ ही इसके है micro USB cable और बात कर अगर मैं smartphone की तो यह sunrise design के साथ आता है देखने में तो काफी खुबसूरत लग रहा है polycarbonate की body है और अच्छी बात ही है कि इसके कोई fingerprints वगरा नहीं लगते हैं तो आप इसको normally भी use कर सकते हैं अगर आप cover वगरा नहीं लगाना चाहते हैं तो भी इस पर fingerprints के निशान जो हो नहीं पड़ेंगे दोस्तों बात कर अगर मैं display की तो यहाँ पर आपको 6.52 इंचेस का HD Plus Full View Due Drop Notch डिस्पले देखने को मिल जाता है अचा lockdown के अंदर मैंने एक चीज़ को note किया है कि यारा students की बात करूँ यारा professionals की बात करूँ थोड़ी सी बड़ी screen वाला जो display है न वो काफी helpful रहा है online studies करते हैं या फिर office का थोड़ा बहुत काम करते हैं तो ऐसे में एक बड़ी screen जो होती है वो कही ना कहीं आपको एक edge प्रोवाइड करती है तो ऐसे में definitely मैं यह बूलूँआ कि यार काफी अच्छी picture quality आपको यहाँ पर देखने हो मिल जाती है और इसके साथ साथ क्योंकि बड़ा display है तो अगर आप online study करना चाहते हैं तो भी आपके helpful रहेगी और अगर आप office वगर अगा काम करना चाहते हैं then definitely यहाँ पर भी यह phone आपके help करने वाला है इसके साथ ही एक दूसरी चिकायद मुझे रहती है जो कि काफी सारे smartphone से रहती है वो यह है कि जहाँ पर आपको बड़ा display देखने हो मिलता है इस price segment में वहाँ पर बड़ी battery देखने हो नहीं मिलती तो यह कमी कही न कहीं smartphone के अंदर पूरी होती है जियोनी Max Pro के अंदर आपको एक काफी बड़ी massive 6000 mAh की battery देखने हो मिल जाएगी और भाई मैं इसको battery नहीं बैटरा बलूँगा क्योंकि मैं 2-3 दिन से smartphone को use कर रहा हूँ और अराम से battery 2-5 दिन जए निकाल देती है अगर आप extreme use करते हैं तब भी मेरे खाल से एक दिन तो कहीं नहीं गया बड़े अराम से 6000 mAh की battery एक से देड़ दिन निकाल देगी बाकी build quality के अगर मैं बात करों तो यह sunrise design मुझे personally काफी पसंद आया है देखने में फोन attractive लग रहा है और यहाँ पर ना left side में आपको एक dedicated google assistant का button देखने हो मिल जाता है तो आप थोड़ी देर इसको press करके रखेंगे तो google assistant जो हो activate हो जाता है तो ऐसे में आप पूछ सकते हैं what's the temperature right now here's a result from google तो google assistant जो हो काफी fast और accurate काम कर रहा है और अगर मैं बात करता हूँ right hand side की तो यहाँ पर आपको power button और उसके साथ volume rocker जो हो देखने को मिल जाते हैं दोस्तो बात कर अगर मैं top की तो यहाँ पर आपको 3.5 mm का jack देखने को मिल जाएगा और बात कर अगर मैं bottom की तो आपको speaker grill और charging port जो हो देखने को मिल जाता है दोस्तो जब से smartphone मेरे हाथ में आया है पता नहीं क्यों मैं इसका durability test करना चाहता हूँ क्योंकि normally 6000 rupees की range के दर जो smartphone होते हैं उनकी durability यार चेक करनी चाहिए क्योंकि काफी कमजोर smartphone वह पर निकल के आते हैं तो अगर आप बोले तो मैं यहां से इसको drop कर देता हूँ मेरा काफी मन कर रहा है मैं एक बार ही drop करके देख लेता हूँ देखते है guys यह काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है ओके तो phone जो हो perfectly काम कर रहा है कोई problem यहां पर नहीं आ रही है मुझे और durability के मामले में तो brand भी बोल चुका है कि 3000 से उपर rug टेस्ट किये जा चुके है स्मार्टफोन के उपर और इस price segment के अंदर 6000 mAh की battery का होना 6.5 inch की body screen का होना 3 GB की RAM का होना मेरी ख्याल से combination सिर्फ G and Max Pro के अंदर आपको देखने को मिलेगा और 3 GB RAM होने का है और एक फाइदा आपको देखने को मिलता है जब आप multiple apps को open करते हैं तो ऐसे में RAM जो होती है वो उनको अच्छे से manage करती है काफी सारी बारी ऐसा होता है कि आप Google Chrome भी खोलके बैटे हुए है साथी कुछ game भी खेल रहे हैं background में कुछ applications आपकी open है तो ऐसे में जब आप multiple apps को open करते हैं तो budget segment के smartphone में काफी बारी lag आपको देखने को मिलता है तो ऐसे में कही न कहीं 3GB की RAM है वो आपको help करती है अच्छी performance में और बाकि 32GB की storage तो आपको देखने को मिली रही है इसके अलावा 2 4G की SIM लगाने के बाद भी आपको dedicated microSD card का slot देखने को मिल जाता है तो अगर 32GB की storage आपकी भर रही है तो उसके बाद भी आप dedicated microSD card लगा के storage को बढ़ा सकते है Camera division की अगर में बात करूँ तो rear में आपको dual camera का support देखने को मिल जाता है with LED flash और यहाँ पर जो primary camera है वो आपको 13MP का देखने को मिल जाता है यह एक AI camera है कुछ picture samples में आप लोगों के साथ share कर रहा हूँ ताकि आपको idea हो जाए कि जो rear camera है उसकी picture quality कैसी आपको देखने को मिलने वाली है और 2MP का portrait lens भी आपको देखने को मिलता है तो bookie effects के साथ भी आप picture जोगों क्लिक कर सकते है selfie के अगर मैं बात करूँ तो इस dewdrop notch के अंदर आपको 8MP की selfie देखने को मिल जाती है जिसके results में आप लोगों के साथ share कर रहा हूँ तो आपको idea लग जाएगा कि back और front दोनों cameras की performance आपको कैसी देखने को मिलती है अच्छा safety और security की बात करूँ तो fingerprint scanner आपको यहाँ पर नहीं देखने हो मिलता है लेकिन face unlock की speed मैं आपको दिखा देता हूँ unlock हो गया है मैं दुबारे lock करता हूँ बाकि Android 10 का support आपको यहाँ पर देखने हो मिल जाता है कुछ blotways आपको pre-installed इस smartphone के अंदर देखने हो मिल सकते हैं लेकिन आप उनको easily uninstall या disable भी कर सकते हैं अब बात कर लेते हैं performance के बारे में तो यहाँ पर आपको एक octa core processor देखने हो मिल जाता है Uni SoC का SC9863A और अगर आप इसे किसी snapdragon के processor से compare करना चाहते हैं तो आप 625 से compare कर सकते हैं almost वैसी performance आपको देखने हो मिल जाएगी कुछ game मैंने यहाँ पर play करे हैं जो मैं आपके साथ share कर देता हूँ ताकि आपको idea हो जाए कि gaming जो हो इस smartphone के अदर कैसी होने वाली है बाकि जो normal games है like temple run या subway surfer और वो तो आप बहुती smoothly हाँ पर gameplay कर पाएंगे कोई problem आपको आने वाले नहीं है कहने का मेरा मतलब यह है कि 6999 रुपे के अंदर वैसे इस पर 10% का discount भी है अगर आपके पास कोई bank का card है तो आपको यह smartphone 6300 रुपे के अस-पास का जो है वो देखने को मिल जाएगा तो 6999 रुपे के अंदर इस smartphone के अंदर आपको काफी बड़ी screen काफी बड़ा battery backup, 3GB की RAM, 32GB storage भर-भर के configuration देनकी कोशिच कर रही है अगर मैं साफ-साफ बोलू तो और मेरे ख्याल से value for money जो बनाता है बाकि आपका क्या है कहना नीचे मुझे comment box में जरूर बताएगा और giveaway के अंदर participant करने के लिए मुझे Instagram पे कुछ दिनों के लिए follow जरूर कर लेजेगा ताकि आपको results जो मालूम पढ़ जाए और आप मुझे जरूर comment box में बताएगा कि personally आपको इस smartphone के अंदर क्या अच्छा लगा क्या अच्छा नहीं लगा जो नहीं अच्छा लगा वो भी जरूर बताएगा ताकि company को feedback मिले और वो उसके अंदर improvement करे और इसी तरीकी के unbiased video देखने के लिए आप channel के साथ बने रहेगा लगातार आपके लिए ऐसे videos मैं लेके आता रहता हूँ मिलता हूँ आपसे बहुत जल्दी next video के अंदर